Hello everyone, this is Lata Singh from SHRADDHA SMART EDUCATION. तो अभी हम करने वाले हैं वर्कशीट नंबर 40 और ये है आपकी Story Writing इस वर्कशीट में। तो क्लास आपकी टेंथ से है और इंग्लिश की वर्कबुक से। सो स्टार्ट करते हैं Story Writing. यहाँ पे आप देखेंगे Story Writing में कंप्लीट द फॉलोइंग स्टोरी। आपको ये जो स्टोरी है ये कंप्लीट करनी है by filling in the blanks, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स आपको दे रखे हैं, उसमें फिल करना है आपको। You may take help the help from the circle given below. आप हेल्प ले सकते हैं यहाँ से, जो सर्कल में आपके वर्ड्स दिए हुए हैं इससे आप हेल्प ले सकते हैं स्टोरी में। तो मैंने यहाँ पे ये टाइटल लिख दिया है, टाइटल ये मैंने ही लिखा है, आप ये मत समझना कि आपको टाइटल लिखा हुआ आएगा, ठीक है। तो स्टोरी से आपको समझ आ जाएगा कि इसका टाइटल क्या देना है। तो इस स्टोरी का टाइटल है the farmer and his sons, किसान और उसके बेटे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इजीली कि इनके जो फादर है वो बहुत ज़्यादा बीमार है और ये चारों बेटे हैं जो बहुत ज़्यादा झगड़ा करते हैं, क्वेरल करते रहते हैं ऑलवेज। तो इन्हीं के बेस पे ये स्टोरी है। यहाँ पे ये कुछ वर्ड्स हैं, चलिएगा स्टार्ट करते हैं स्टोरी और इसमें से फिल करेंगे और कुछ वर्ड्स आप अपने आप से भी ऐड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट करते हैं वंस। अब वंस के बाद गैप है तो यहाँ आप करोगे there was, okay. There was अब कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा there was. Once there was an old farmer, एक बूढ़ा किसान था। ही, अब ही के बाद आप देखोगे हैड, हैड फोर सन्स, ठीक है, उसके चार बेटे थे। They always quarrelled, quarrelled means होता है झगड़ा करना, क्वेरल्ड विद ईच अदर, तो ईच अदर यहाँ पे यहाँ लिख दोगे, एक दूसरे से वो झगड़ते रहते थे। उसके बाद द फार्मर, अब यहाँ ब्लैंक है तो आप यहाँ भरोगे farmer. The farmer was very sad, अब यहाँ वेरी नहीं है, अपने आप से भर दो, बहुत ज़्यादा दुखी था फार्मर इसी चीज़ को लेके कि उसके चारों बेटे आपस में झगड़ते रहते थे। One day he thought of an idea, उसको एक विचार आया जो फार्मर था। ही, फिर यहाँ पे आप भरोगे कॉल्ड, ठीक है, उसने बुलाया अपने चारों बेटों को, his four sons and said, और फिर कहा गो, जाओ, and bring some sticks for me, और कुछ लकड़ियाँ मेरे लिए लेकर आओ यहाँ पे। दे सर्च, अब यहाँ आप भरोगे सर्च, ठीक है, उन्होंने सर्च की हियर एंड देयर, यहाँ वहाँ लकड़ियाँ, एंड केम, फिर आए, बैक विद सम स्टिक्स, ठीक है, किसके साथ, कुछ लकड़ियों के साथ। The farmer tied all the sticks into a bundle, जो फार्मर था, किसान था, उसने सारी लकड़ियों को टाइड कर दिया, टाइड मीन्स बांध दिया एक बंडल में, ठीक है, जैसे एक गट्ठर सा बना देते हैं वो बना दिया।
Then he told, फिर उसने कहा, his eldest son to take the bundle of stick and break it at once. उसने अपने सबसे बड़े बेटे को बोला कि इस बंडल को उठाओ, जो स्टिक वाला है, लकड़ी वाला बंडल उठाओ और एक बार। The eldest son take the bundle of, यहाँ लिखा हुआ है आप देखेंगे, take the bundle of stick and break very hard. जब उसने बंडल उठाया स्टिक्स का और को तोड़ने की कोशिश करी तो वो उससे नहीं हो पाया, वो बहुत ज़्यादा हार्ड था। Now he repeated the same, फिर उसने जो किसान था, ठीक है, फार्मर था, उसने रिपीट किया उसी चीज़ को सेम विद हिज अदर, मतलब अपने दूसरे बेटों के साथ, थ्री सन्स टू, ठीक है, जो तीन बेटे और रह गए थे उनसे भी यही बोला कि इस बंडल को उठाओ और तोड़ो। They also some could couldn't break the bundle of sticks, वो भी नहीं तोड़ सके उस बंडल को। तो यहाँ पे आप क्या भरोगे, some couldn't break the bundle of sticks, ठीक है। फिर उसके बाद आता है ही देन, फिर यहाँ पे आपको भरना है देन के बाद untied the bundle and gave, ठीक है। अनटाइड मीन्स होता है खोल देना बंडल को। फिर जो किसान था उसने बंडल को खोल दिया और and gave each son a stick to break, ठीक है। फिर उसने अपने हर एक बेटे को एक एक स्टिक दे दी तोड़ने के लिए। They broke all the sticks easily, उन्होंने फिर इजीली जब एक एक स्टिक मिलेगी तो तोड़ दी, पूरा बंडल नहीं तोड़ पाए। Now he told his sons, फिर उसने अपने बेटों से कहा, if you remain united nobody can harm, मतलब तुम अगर यूनिटी के साथ रहोगे तो कोई भी तुम्हें हार्म नहीं कर सकता, कोई भी तुम्हें परेशानी नहीं पहुंचा सकता। फ्रॉम दैट डे, और उस दिन से हिज सन्स स्टॉप्ड क्वेरलिंग। तो यहाँ पे लास्ट में आप क्या फिल कर दोगे, स्टॉप्ड क्वेरलिंग, उन्होंने झगड़ा करना, क्वेरल मीन्स होता है झगड़ा, ठीक है, लड़ाई झगड़े जो करते हैं, तो झगड़ा करना बंद कर दिया। ओके, तो ये स्टोरी है आपकी। अब यहाँ पे आप देखोगे now rewrite the same story in your own words in your notebook. तो आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में इस स्टोरी को साफ साफ हैंड राइटिंग में लिख लेनी है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ स्पेस ना होने की वजह से ये यहाँ पे खिचड़ी सी पक गई है थोड़ी सी, और आप अपनी कॉपी पे अच्छे से नोट डाउन कर लेना। ओके, सो आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं, इजीली आपको समझ में भी आ जाएगी ये स्टोरी। और इसका टाइटल देना है the farmer and his sons. Thanks for watching.